हेलो गाइस गुड मॉर्निंग वेलकम टू माई निव ब्लोग आप सभी लोग कैसे हो उमिद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे आज का वीडियो बहुत जबरदस्त और बहुत खास होने वाली है तो इस वीडियो में आप सभी लोग सुरू से अंतक बने रहे और सु हम लोग के कितने भी बताने के अनुसार बहुत सारे लोग को हम लोग बताएं वीडियो के माध्यम से बताएं कि बाबा का दर्बार पूर्ड रूप से अभी बंद चला हैं 10-12 दिन के लिए बंद चला हैं और यह बंद होने का वीडियो बहुत सारे लोग के पास भी गया लोग देखे भी और कुछ लोग देखे या नहीं देखे बाबा के दर्बार पर परड़ें सो दो सो पचाइस साट सतर लोग जा रहे हैं अभी कल हम एक वीडियो देख रहते तो वहाँ पर क्या हुआ कि एक महिला थी अब सोचिए महिला वहाँ पर एक कहीं दूसरे जगह से आई थी हो सकता अब यहार से आई हो अब इतना हम पूरा नहीं देख पाया लेकिन वह महिला गई थी किसी छोटी बच्ची को लेके वह महिला रो रही है कि हम बाबा के हाँ आए और बाबा यहां नहीं मिल पा रहा है तो बहुत दूख की बात हो रही है कि कोई भी महिला हो या इनसान हो किसी दूसरे से पैसा लेके किराय भाड़ा लेके वहां पहुँच रहा है और पहुंचने के बाद बाबा नहीं मिल पा रहा है तो यह हम लोगों को देखने के बाद भी बहुत दूख होता है और हम पहले दिन ही जिस दिन दर्वार बंद हुआ उसी दिन हमने डाल दिया वीडियो कि बाबा का दर्वार बंद हो गया क्योंद तो नहीं लोग वीडियो सुध देखें पाइँ देखते भी हैं तो फोड़ासा देखेंगे और बन कर देंगे नहीं देखपाते हैं तो मेरा कान यह जो भी वीडियो आप लोग के पास जाता है उस वीडियो ing को पूरा देखा कै होंगे तो सिर्फ आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मुकेस बाबा की जितने भी सरधालू है कि सभी लोग जानते हैं मुकेस बाबा भी बताएं कि हमारे सरधालू हजारों सब्सक्राइब करोड़ों में हैं तो इन करोड़ों लाखों सब्सक्राइब जितने भी सरदालू हैं इन सरदालू के बीच में अभी नहीं आ सकते हैं बाबा लेकिन किसी चैनल के माध्यम से किसी अने यूटूब के माध्यम से आके तो बोल सकते हैं ना बाबा आके बता सकते हैं कि हमारे जितने भी स्रधालु हैं, जितने भी हमारे भक्तगड़ा हैं और लोग परसान ना होए क्योंकि हमारी दरबार open होने में इतना समय लगे गाउज एक बार बाबा आके बोल देते तो लोगों में एक आस्था जो जगी हुई है वो तो जगी ही रहेगी प्लस एक उनको एक सहाने भूत मिल जाएगी कि हाँ बाबा का दर्बार इस टाइम ओपन होगा क्योंकि हम हो या कोई भी हमारे अधर चैनल वारे भाई हो कितने भी हम लोग बोल रहे हैं किसी पर असर नहीं पढ़ रहा है लेकिन अगर वही बाबा किसी भी चैनल पर आके अगर बोल देते कि दर्बार इतने तारीक से इतने तारीक बंद रहेगा एक जेट भी नहीं बता पाते तो बता देते कि इतने दिन तक बंद रहेगा दर्बार उसके बाद हमारा दर्बार उपन हो जाएगा तो लोगों में एक विश्वास की आग जग जाती और सब के अंदर एक विश्वास की आग लग जाती और हो क्या रहा है कोई भी वीडियो बना रहा है कितना भी बना रहा है वहाँ पर जाके बना रहा है यहाँ पर आके बना रहा है लेकि उसका असर उतना नहीं हो रहा है जितना बाबा का बोलने पर असर होगा तो बाबा अगर सुन रहे हैं इस हमारे वीडियो के माध्यम से या अधर किसी भी वीडियो के माध्यम से तो एक बार बाबा किसी भी चैनल पर आके वो बोल दे कि हम सुरच्षी था हैं सही हैं और हमारा दोर बार बहुत जल्द ओपन होगा यहां तक कुछ लोगों को आस यह लग रही है, कि लग रहा है बाबा का दर्वान उपन ही नहीं होगा, क्योंकि तमाम वीडियो पड़ा हुआ है, कुछ वीडियो में कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, और तमाम जितने भी आपके सरधालू है, सभी लोग तरह तरह कोई सोच रहा है कि बाबा का दर्वार नहीं खुलेगा कोई सोच रहा है कि बाबा है यह नहीं है कोई जूट बोला है कि बाबा यहां पे हैं तरह तरह के लोग गो का सोच है तो हम यही कहेंगे बाबा से एक ही रिक्वेश्ट है कि कि किसी भी चैनल के माध्यम से आपके आज 10 मिनिट उस चैनल कि माध्यम से आप बोल दीजिए कि हमारा दरबार इस कारणबंद है उस में कारण भी बता देज़ेगा कि हमारा दर्बार इस कारण बंद है और हमारा दर्बार इतने दिन तक बंद रहेगा लमसम इतने दिन तक बंद रहेगा उसके बाद फुलेगा क्योंकि एक आपकी जो सरधालू है इन लोगों में आस की एक किरड जग जाएगी और एक किरड लोगों में प्रकास देगी कि हाँ बाबा आ गए नहीं तो किसी को कोई पता नहीं है कि बाबा है कहाँ कोई कह रहा है कि बाबा आसरम में है तो कोई कह रहा है कि हास्पीटल में है कोई कह रहा है कि बाबा जेल में है मतलब तरह तरह के बाते हो रही है तो इससे अच्छा है कि बाबा एक बार किसी भी वीडियो के माध्यम से आ के बता दे कि हम सुरच्ची थे हम सही हैं हम दर्सकों के बीच में हैं हम अपने सरधालों के बीच में हैं हम अपने भक्तों के बीच में हैं नहीं तो भक्त धीरे धीरे क्या करेगी विश्वास उठना स्टार्ट हो जाएगा लेकि ऐसा नहीं होगा बाबा का जो सक्ती है जो बाबा का आस्था लगा हुआ है लोगों में ये कभी नहीं तुटेगा चाहे कोई भी कितना भी वीडियो उल्टा बनाए सिधा बनाए कोई असर जंता पर नहीं होने वाली ये पहले भी हम लोग देख चुके हैं और अभी भी देख रहे हैं तो बाबा से एक ही रिक्वेस्ट हाथ जोड के रिक्वेस्ट है कि बाबा जहां भी हो एक बार किसी भी चैनल के माध्यम से आप बोल दि जय हिन जय भाराज जय सितलामा जय मुक्यस बाबाद